Hello guys, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल में Free Fire को ओपन कर रहे हो, मैं नॉर्मल Free Fire का बात कर रहा हूँ, Free Fire मैक्स का नहीं। अगर नॉर्मल Free Fire को अपने मोबाइल में ओपन कर रहे हो और उसके बाद गरेना के जैसे मेरे में शुरू में लोगो आया तो उसके बाद आपका मोबाइल में Free Fire पूरा पूरा crash हो जाता होगा। मैं फिर से एक बार करके दिखाता हूँ। यहाँ पर जैसे Free Fire का अभी नया ओबी update आया है तब से ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, पिछले ओबी update में भी था। इस तरीके garena का लोगो आएगा और इसके बाद पूरा पूरा क्लोज हो जाता है, मतलब इससे आगे नहीं बढ़ता है। मेरे में तो पूरा पूरा ओपन हो जा रहा है, लेकिन ऐसा प्रॉब्लम मेरे में भी आ रहा था। उसको आपको सॉल्व कैसे करना है और ये किस कारण से प्रॉब्लम आता है वो भी आपको पता चलेगा। बस आपको वीडियो को लास्ट तक देख लेना है, ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो। और Free Fire का जब से नया ओबी update आएगा उसके बाद मैं बहुत दिनों बाद ये वीडियो बना रहा हूँ। मुझे पता है ये प्रॉब्लम आ रहा था और बहुत सारे लोगों को Free Fire कैसे download करना है उसके बारे में पता नहीं है, तो उसके लिए आप वीडियो पर कमेंट करके बता सकते हैं अगर आपको Free Fire कैसे download करना है। वैसे आगे इस वीडियो में मैं उसके बारे में बात करने वाला हूँ, ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, उसी की वजह से ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है। बस आपको वीडियो को पहले लास्ट तक देख लेना है। और गाइस आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ ये प्रॉब्लम हम लोग के मोबाइल में क्यों देखने को मिलता है। मेरे मोबाइल में भी आ रहा था लेकिन मेरे में सॉल्व हो गया और आपके में होगा कि नहीं वो हम पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पर Free Fire को हम लोग को पूरा पूरा यहाँ पर से बैक करना है, ठीक है। मेरे में ओपन हुआ है इसलिए मैं बैक किया हूँ, आपके में तो crash हो जा रहा होगा, मतलब ऐसे ही होम स्क्रीन पे आ जा रहा होगा। तब भी आपको अपना मिनिमाइज विंडो ओपन करना है इस तरीके से रिसेंट वाला, और उस वहां से Free Fire को पूरा पूरा हटा देना है। अब ये प्रॉब्लम किनके किनके में आ रहा है वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आपके मोबाइल में android 12 होगा तब आपके में प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। जैसे कि मेरे में ये प्रॉब्लम आ रहा था जब android 11 था तब, उसके बाद मैं उसको सॉल्व कर चुका था android 11 पे ही। अभी देखिए मैं एंड्रॉइड अपना अबाउट फोन दिखाता हूँ, एंड्रॉइड वर्जन को देख सकते हैं, मेरे में android 12 है। तो इसमें हम लोग Free Fire को download नहीं कर सकते और OBB file उसका download नहीं है तो उसको हम लोग मतलब बाहर से कहीं से भी download नहीं कर सकते, इस कारण से ऐसा प्रॉब्लम आता है। और Free Fire तो हम लोग के प्ले स्टोर में है भी नहीं, तो इस कारण से उसको download ही नहीं कर सकते। लेकिन मेरे में Free Fire पूरा पूरा ओपन हो जा रहा है क्योंकि इसका OBB file है। उसको आपको कैसे चेक करना है उसको आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। ये प्रॉब्लम अगर OBB file के नहीं होने के कारण आ रहा है तब सॉल्व करना मुश्किल होगा, लेकिन अगर आपके मोबाइल में वो फाइल होगा तो इसको सॉल्व करना बहुत ही ज्यादा ईजी है। तो उसको आपको चेक कैसे करना है, उसके लिए आपको अपने मोबाइल की सबसे पहले फाइल मैनेजर को ओपन करना है। फाइल ओपन करने के बाद आपको इंटरनल स्टोरेज में चले जाना है और यहाँ पर आपके में एंड्रॉइड का एक फोल्डर दिखाई देगा, चाहे कोई सा भी मोबाइल रहे फोल्डर का नाम सेम टू सेम रहेगा। एंड्रॉइड के अंदर जाना है, उसके अंदर OBB नाम से एक फोल्डर मिलेगा, इसके अंदर जा करके व्यू इन फाइल्स करके ऑप्शन मिलेगा, तो इसमें हम लोग को क्लिक कर लेना है। अब एंड्रॉइड का जो बाय डिफॉल्ट फाइल्स होता है वो सब ओपन हो जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर फिर से एंड्रॉइड का ऑप्शन मिलेगा, इसमें हम लोग को फिर से क्लिक कर लेना है। अब इसके अंदर फिर से OBB करके लिखा हुआ है, इसमें हम लोग को जाना है। अब यहाँ पर हम लोग के मोबाइल में जो जो गेम है जिनका OBB file रहना रहता है वो सभी शो होने लगेगा। तो मेरे में free fire max, free fire ये सभी दिखाई दे रहा है। तो मैं Free Fire का भी बात कर रहा हूँ, तो Free Fire को सबसे पहले क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए मेरे में OBB file दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पर दो दो दिखाई दे रहा है। वो इसलिए है क्योंकि ये 16 अक्टूबर दिखाई दे रहा है और एक 16 नवंबर दिखाई दे रहा है। मतलब 16 अक्टूबर जब मेरे में android 11 था मेरे मोबाइल में, तब इसको मैं डाउनलोड किया हुआ था। तो उस समय android 11 में आराम से OBB file भी डाउनलोड हो जाता है, बाहर से करें तब भी हो जाता है। तो उस समय मैं इसको डाउनलोड किया हुआ था और उसके बाद 16 नवंबर को जब OB update आया था Free Fire का, तो मैं इसको सिर्फ अपडेट किया, बाहर से डाउनलोड नहीं किया। अगर डाउनलोड करते तो ये OBB file यहाँ पर आता ही नहीं, हम लोग को वैसे ही crash का प्रॉब्लम आता। तो आपको यहाँ पर आकर के चेक कर लेना है आपके में यहाँ पर कुछ शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये लगभग 300 MB के आसपास रहेगा ये फाइल। तो इस वाले फोल्डर सेम टू सेम जैसे फोल्डर बताया उसी के अंदर आना है और यहाँ पर आकर के एक बार देख लेना है। अगर आपके में 300 MB के आसपास का OBB file है उसके बाद भी आपके में crash हो रहा है तो उसको कैसे सॉल्व करना है वो मैं आगे चल के आपको बताने वाला हूँ। लेकिन अगर आपके में ऐसा कोई फाइल शो ही नहीं हो रहा है और आपके में crash का प्रॉब्लम भी आ रहा है तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं, मैं इसके लिए कोई ना कोई तरीका ढूंढ करके आपको बता दूंगा। मतलब Free Fire को कैसे डाउनलोड करना है यही आपको बताना पड़ेगा। मतलब android 12 में, android 11 का तो पता ही है, मैं पहले वीडियो बनाया था, उन सबको देख करके ही आप आराम से कर सकते हो, APK pure से कर सकते हो। लेकिन android 12 के लिए उसमें कभी वर्क नहीं कर रहा। मैं एक बार अपना डिलीट करके मतलब डाउनलोड करके भी आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखा दूंगा जब इसको डाउनलोड वाला वीडियो बनाऊंगा तब। लेकिन अभी बात कर लेते हैं जिनके में ये फाइल होगा, मतलब डाउनलोडेड है Free Fire, उसके बाद भी crash का प्रॉब्लम आ रहा है, उसको कैसे सॉल्व करना है। तो उसके लिए इसको पूरा पूरा हम लोग को क्लोज करना पड़ेगा। क्लोज कर लेने के बाद दोस्तों जो दो तीन बहुत ही ज्यादा ईजी तरीके है उसको आप अपना करके सबसे पहले देख लीजिए। पहली बात तो आपको अपने Free Fire का क्लियर ऑल डाटा करने के लिए अब तो मैं नहीं बोलूंगा, क्योंकि क्लियर ऑल डाटा करोगे तो हो सकता है आपका OBB file भी चला जाए और ऐसा होगा तो आपके में डाउनलोड करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो सबसे आसान तरीका है अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट करके देखिए। कई बार रीस्टार्ट करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, तो रीस्टार्ट करके जरूर से देख लेना है। स्विच ऑफ करके ऑन कर लीजिए और उसके बाद Free Fire को ओपन करके देखिए, हो सकता है आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका रहेगा। और इसके बाद नहीं हो रहा है तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको अपने मोबाइल में दो तीन चीजों को चेक करना है। जैसे कि मैं अबाउट फोन में जाऊंगा तो यहाँ पर मेरे में स्टोरेज कितना खाली है ये दिखाई दे रहा है। तो सिक्सटी फोर जी बी में से फिफ्टी टू जी बी भर चुका है, तो थोड़ा सा ही स्पेस लगभग खाली है और कुछ तो एंड्रॉइड अपना जगह अलग से ले लेता है, तो कुछ ही खाली है मेरे में। तो ऐसे कम से कम आपके में दस जी बी खाली होना चाहिए, उसको आपको ध्यान रख लेना है। रैम कितना खाली है वो ध्यान रख लेना है, क्योंकि देखिए अब जितना ज्यादा एप्लीकेशन अपने मोबाइल में रखते जाएंगे उतना ज्यादा रैम भरते जाता है। तो मेरे मोबाइल में काफी सारे एप्लीकेशन है, अगर ऐसे ही बहुत सारे एप्लीकेशन आपके में होगा या फिर चार जी बी रैम वाला मोबाइल होगा तो कुछ एप्लीकेशन को आपको डिलीट करना जरूरी है। ऐसे में आपका रैम खाली होता है और डिलीट करने के बाद मोबाइल को रीस्टार्ट करना रहता है तभी रैम खाली होता है। तो रीस्टार्ट कर लीजिए और कुछ एप्लीकेशन को डिलीट कर लीजिए, तो ऐसे में आपका प्रॉब्लम सॉल्व होने का चांसेस है। और नहीं हो रहा है तो फिर से आपको सेटिंग के अंदर ही आना है। अब सेटिंग के अंदर आने के बाद मेरा एम आई का मोबाइल है, अगर आपका कोई भी मोबाइल होगा तो अबाउट फोन के अंदर जाना है आपको। और अगर आपका एम आई का मोबाइल होगा तो यहाँ पर एम आई you I version करके दिखाई देगा, इसको सात से आठ बार आपको कंटिन्यू टैप करना है। ऐसे में आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाता है। और अगर आपका एम आई का मोबाइल नहीं है तो यहाँ पर M I U I version नहीं रहेगा। अगर रियलमी का है तो रियलमी यू आई करके रहेगा, उसको आप 7 से 8 बार टैप करके देख सकते हैं कंटिन्यू। अगर उसमें नहीं आ रहा है तो यहाँ पर बिल्ड नंबर करके एक ऑप्शन रहता है, तो बिल्ड नंबर को आपको 7 से 8 बार टैप करना है, सभी मोबाइल में रहता है लगभग, तो उनको उसमें आप टैप करेंगे तो आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। और वैसे आपको दिखाई नहीं देगा तो ऑल स्पेक के अंदर चले जाएंगे तो इसके अंदर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उसको आपको टैप करना रहेगा और डेवलपर ऑप्शन को ऑन करना रहेगा। अब ऑन हो जाने के बाद यहाँ पर आप डायरेक्ट डेवलपर ऑप्शन लिख करके सर्च कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन दिखाई दे दिया और नीचे में यहाँ पर इसका लोकेशन भी दिखाई दे रहा है। अगर आपके सर्च में नहीं आ रहा है तो लोकेशन भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको सेटिंग में आना है और उसके बाद डायरेक्ट यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में आना है, ठीक है। एडिशनल सेटिंग में सबसे पहले आना है, सबसे पहले सेटिंग में आना है, सेटिंग के अंदर एडिशनल सेटिंग, एडिशनल सेटिंग के अंदर डेवलपर ऑप्शन है, तो इसको हम लोग को टैप करके अंदर चले जाते हैं। अंदर आ जाने के बाद दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करते जाना है, ऐप्स का एक अलग से सेक्शन मिलेगा आपको। तो यहाँ पर देख लीजिए ऐप्स का ये सेक्शन है, तो इसमें एप्लीकेशन से रिलेटेड जितना प्रॉब्लम रहता है उन सबको हम सॉल्व कर सकते हैं। तो इनमें से कुछ कुछ सेटिंग को आपको करके देखना है और अगर उससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो उस सेटिंग को जैसा था वैसे ही आपको कर देना है, इससे आपके मोबाइल में और कोई दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर डोंट कीप एक्टिविटीज का ऑप्शन मिल रहा है, इसको हम लोग को ऑन कर लेना है। और जो भी सेटिंग मैं बता रहा हूँ दोस्तों इन सबको ऑन करके आप ट्राई करने जाओगे उससे पहले आपको एक बार रीस्टार्ट कर लेना है मोबाइल को, तभी ये सब अच्छे से अप्लाई हो पाता है। तो इसको आपको ऑन करना है, ठीक है, डोंट कीप एक्टिविटीज को। और उसके बाद मोबाइल को रीस्टार्ट करके देख लेना है और उसके बाद जा करके आप Free Fire को ओपन करके देखिए, तो इससे आपका चांसेस है बहुत ज्यादा प्रॉब्लम सॉल्व होने का। अगर नहीं होता तो फिर से इस सेटिंग को आपको ऑफ कर देना है। अब उसके बाद दूसरा सेटिंग जो आपको ट्राई करके देखना है, ऐप्स के अंदर ही आपको मिलेगा बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। तो इसमें हम लोग को नो बैकग्राउंड प्रोसेसेस, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो इससे हम लोग के मोबाइल में जो भी बैकग्राउंड में चलते रहेगा वो सब कट जाता है, मतलब कि सिर्फ Free Fire चलेगा। तो रैम का जो प्रॉब्लम रहता है वो इससे सॉल्व हो सकता है आपका, ठीक है। तो आपको मोबाइल को फिर से रिस्टार्ट करना पड़ेगा और उसके बाद Free Fire को ओपन करके देखिए। तो जब आप इतना सब ट्राई करेंगे तो आपके में कोई ना कोई सेटिंग जरूर से वर्क करेगा और जितना इस वीडियो में ट्रिक बताया हूँ वो सभी में से कोई ना कोई आपके में काम करेगा और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन सबसे पहले तो आपको चेक करना है कि आपके में ओबीबी फाइल है कि नहीं है। अगर रहेगा तभी ये सब ट्रिक काम करेगा, अगर नहीं है तब तो मैं उसको डाउनलोड कैसे करना है उसके बारे में अगर वीडियो बनाता हूँ उसको आप देखिए। और अगर ये तरीका से भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो इसको भी आपको सेम टू सेम कर देना है, स्टैंडर्ड लिमिट जो सेलेक्ट था वही आपको रख देना है। और इन सभी के अलावा भी अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही गाइज। अगर वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए गाइज अब मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए सभी को बाय बाय।